ये देखिए गाइस, आज की अमेजिंग अमेजिंग सी ट्रिक, एक नेल पेंट से आपके ताले की सारी उलझनें होंगी दूर। तो चलिए देख लेते हैं आज की ट्रिक एंड tricks अमेजिंग सी, जो आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल लगने वाली हैं। एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारी YouTube channel Chhaya Mishra blog two M पर। गाइस आज की पहली ट्रिक है, इस तरह से जब लहसुन लहसुन प्याज और आलू को आप एक साथ स्टोर करते हो तो इनकी सेल्फ लाइफ बहुत कम हो जाती है। लहसुन प्याज और आलू तीनों चीज़ें ख़राब होने लगती हैं। तो इनको अलग अलग कैसे रखना है, इस तरह से छेद वाली टोकरी आती है, ठीक है। इनको इस तरह से प्याज और लहसुन को अलग रखेंगे और आलू को अलग रखेंगे, आप देख सकते हैं। तो इनसे इनकी सेल्फ लाइफ जो होती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ये बहुत अमेजिंग ट्रिक है, क्योंकि आलू प्याज और लहसुन ये चीज़ें आप अधिक मात्रा में हमेशा स्टोर करके रखते हो। तो I hope आपको ये ट्रिक अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट ट्रिक, इस तरह से न्यूज़पेपर होते हैं, सबके घर में न्यूज़पेपर आते हैं। तो नए जूते जिनको हम वीक में एक बार या फिर पंद्रह दिन में एक बार यूज़ करते हैं, तो उनमें इस तरह से कागज़ की बॉल बना करके आपको जूतों के अंदर डाल देनी है, जिससे कि जो भी बैड स्मेल जूतों की होगी वो सारा का सारा कागज़ या न्यूज़पेपर खींच लेगा, अपनी तरफ सोख कर लेगा, जिससे कि आपके जूतों में बैड स्मेल नहीं आएगी। बहुत अमेजिंग सी ट्रिक है, क्योंकि इस समय पर ठंड की वजह से हम जूता अक्सर पहने रहते हैं, सारे शूज़ पहने रहते हैं, तो दिक्कत हो जाती है। नेक्स्ट ट्रिक देख सकते हो, इस तरह से हरी मिर्च मिर्च को स्टोर करने के लिए आपको मिर्च को वॉश करके पोंछ लेना है। पोंछ लेने के बाद इस तरह से डंठल को निकाल देना है बाहर। और ये देखिए सारे मिर्च में डंठल निकल गए। अब इसको आप स्टोर करके रख सकते हो फ्रिज में। पहले भी बताया है, न्यूज़पेपर में बंद करके पॉलीथीन में करके रख लीजिए, महीने भर आपकी सूखी मिर्च बहुत अच्छे से हरी मिर्च चलेगी। नेक्स्ट ट्रिक में ये इस तरह से डंठल हैं, इनको ओवरनाइट के लिए एक बाउल में पानी डालकर भिगो कर रख दीजिए। उसके बाद सुबह मॉर्निंग में अपने पौधों में डाल दीजिए, कीड़े नहीं लगेंगे। नेक्स्ट ट्रिक, जब आप इडली बनाते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आपके पास इडली का सांचा हो ही। अगर सांचा नहीं है तो आप इस तरह से आप बाउल में ऑयल लगाकर ग्रीस करके इडली बना सकते हो। ये देखिए अब इडली बना रहे हैं आसानी से, ये देख सकते हो। नाइफ से चेक कर लीजिए, इडली कुक हो चुकी है, तो आराम से यूज़ कर सकते हो। और देखिए स्टैंड नहीं है तो आप इस तरह का स्टैंड एक बना लीजिए, या कटोरी बाउल पलट कर रख लीजिए, उसके ऊपर प्लेट रख लीजिए, फिर अपनी कटोरी इसमें सेट कर सकते हो। नेक्स्ट ट्रिक में इस तरह से देखिए एक पतीला लीजिए, उसमें भी इडली बनाकर तैयार कर सकते हो। उसी तरह से मापना है, ये देख सकते हैं कितनी अच्छे से इडली हमारी डिमोल्ड हो रही है, आप देख सकते हो। I hope आपको ये ट्रिक अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट ट्रिक में देखिए इस तरह से आप चुकंदर का हलवा बनाकर खिला सकते हैं, जो भी बच्चों के अंदर खून की कमी है वो पूरी हो जाएगी। तो ये सारी वीडियोस हमारे चैनल पर अपलोडेड हैं। नेक्स्ट ट्रिक में देखिए ये ताले लगभग सेम तरह के हैं, एक ही कंपनी के हैं, सेम तरह के ताले हैं और सेम तरह की चाबी है, आप देख सकते हो। ये देखिए इस तरह से, तो हमें कन्फ्यूज़न होता है। तो देखिए शुरू में हमने आपको दिखाया था नेल पेंट लगाते हुए डालते हुए, तो हमें नेल पेंट तालों पर लगा देनी है इस तरह से, अभी दिखाएंगे आपको।
चाबी देख लीजिए कि चाबी समझ में ही नहीं आता है कौन सी चाबी किस ताले की है और हमें बहुत ज़्यादा उलझन हो जाती है। तो इस तरह से नेल पेंट आप लगा दीजिए अपने ताले में। तो जिस ताले की नेल पेंट लगाना है उसी ताले की चाबी में भी वही सेम कलर की नेल पेंट लगा देना है, जिससे कि आप बहुत अच्छे से जान जाएंगे कि आपका ताला कौन सा है। तो I hope आपको ये सारी ट्रिक एंड tricks अच्छी लगी होंगी। अगर अच्छी लगी तो please like, subscribe and share करिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हमारी ये सारी ट्रिक एंड tricks आपको कैसी लगी। अमेजिंग है ना, अमेजिंग ये ट्रिक। तो ये चीज़ें आप बच्चों के बेल्ट में, जैसे छोटे बड़े बच्चे बच्चे होते हैं, बच्चों की एक जैसी बेल्ट होती है स्कूल की, उसमें भी कर सकते हो। या बच्चों के कोई भी खिलौने हैं एक जैसे होते हैं, बच्चे समझ नहीं पाते हैं कौन किसका है, उसकी वजह से झगड़ा होता है, तो उस पर भी ये कर सकते हो। Thank you.